बिनीता ब्लोग में आप लोग का स्वागत है आज मैं बनाई हूँ चावल से रंग बिरंगी गोलियां जो की बहुत सौप्ट बनी है बहुत सौप्ट बनी है तो एक वार आप ट्राय जुरूर करें और चलिए बनाते हैं इसको स्री सिवाय नमस्तुभ्याम आज मैं बना रही हूँ चावल के भरें उसको बनाने के लिए मैंने लिया है चावल का आटा यह है चावल का आटा इसमें डालेंगे स्वादन उसाड नम्मा और इसको अच्छे से मिला लेंगे कर दो और खेकर पर अप्च अच्छा थे बनाले किरा नेरह किता कि अच्छाशμagar नियुक्शरे नमस्तुछ भ विए शहाज ंच्छवल दूनेया है मिला यहथा सोड़ अच्छ़ अच्छा ऒे सी मिला लेंगे यह गुंगुना पानी है इसकोची तरह से एक डो बना लेंगे यह डो मेरी रेडी है अब इसको बनाते हैं नास्ता सब को इसी तरह से बना लेंगे इस तरह से शारे गोलिये को बना लेंगे और इसको पानी में उबा लेंगे पानी इसमें डाल देंगे थड़ा सा और नमा इसमें उबाल आने देंगे उबाल आने के बाद इसमें हम सारे गोलियों को डाल देंगे इसको ठक के उबाल लाने देंगे इसको ठक के उबाल लाने देंगे अब इसको ठक के उबल में लेंगे यह देखिए मेरे रंग बिरंगी गोलिया तयार है अब इसको निकाल लेते हैं अब ने फिटे चलाया कड़ाई है विसमें हम डालेंगे तेल आई हो गई हमारी गरम हम इसमें डाल देते हैं थ्ट्रासा तेल यह लाल मिर चवर्ट पिली सरसों इसको ड़ाल देंगे तेल इसको भी डाल देंगे और यह हैं पास्ता मसाला इसको लखास डाल देंगे सबको अच्छी तरह मिलाएंगे इसमें इसको डाल देंगे अब देखे रंग बिरंगी गोलियां हमारी तयार है इसको निकाल लेते हूं यह देखे चावल की रंग बिरंगी गोलियां तयार है यह बहुत जल्दी से बनने वाली है और हेल्दी भी है कि इसको मैंने एक चमच तेल से बनाया है तो आप भी जरूर बना यह नास्ते में बना यह साम को एक वर ट्राय जरूर करें और मिलते हैं नेस्ट ब्लाग में नई रेसिपी के साथ तब तक खुस रहिए खुसियां बाढ़ते रहिए और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सेस्क्राइब और कॉमेंट में अपनी जरूर दे बागाई